नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीय जनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा। नमस्कार, मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, गायत्री महामंत्र। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अखंडमंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः, तस्मै श्री गुरुवे नमः। मित्रों, माँ गायत्री से संबंधित अनेकों वीडियो हमने डाले हुए हैं और आप लोगों की जिज्ञासाएं भी बढ़ते जा रही हैं। बहुत सारे लोगों के फ़ोन कॉल्स आते हैं, कई लोग व्हाट्सएप पर मैसेज भेजते हैं और जानने का प्रयास करते हैं। कई लोगों की उत्सुकता भी होती है, उनके अंदर एक संशय होता है कि हमें कैसे पता चले, हम कैसे माने कि गायत्री की साधना से व्यक्ति को कुछ मिलता है। तो मित्रों, हम अपने चैनल पर वही चीज़ डालते हैं, वही चीज़ परोसते हैं जो हमने अपने जीवन में अनुभव किया है। हम ऐसी कोई भी बात नहीं उसमें देते जो हमने कभी जीवन में अनुभव ना किया हो, और यदि नहीं किया है तो हम स्पष्ट बता देते हैं भाई ऐसा है, लेकिन हमने इसको अपने जीवन में नहीं उतारा है। गायत्री मंत्र बहुत ही चमत्कारिक मंत्र है। हमने एक वीडियो डाला हुआ तो उसमें कुछ हमने अपने जीवन के कुछ पन्ने उसमें आपको बताए थे। आज हम आपको गायत्री मंत्र से किस प्रकार की सिद्धियां होती हैं और व्यक्ति को क्या मिलता है, इसके बारे में हम जानकारी देंगे। हमने अपने जीवन में गायत्री मंत्र से क्या प्राप्त किया है उसकी कुछ थोड़ी सी हम आपको झलकियां बताएंगे। मित्रों, 1981 में हमने आचार्य पंडित श्रीराम शर्मा से दीक्षा ली थी। उसके पश्चात 1988 में उन्होंने हमें आशीर्वाद दिया था, जब हम एक 24,000 वेदी दीप यज्ञ यहाँ पर करने जा रहे थे अपने क्षेत्र दुर्ग में, स्टेडियम में। उस समय उन्होंने हमको आशीर्वाद दिया था। उसके पश्चात में हमने काफ़ी समय तक 1 तारीख से लेकर 9 तारीख तक हमारे एक नियम था कि हम एक लघु अनुष्ठान करते थे हर माह। जब 1988 में उन्होंने आशीर्वाद दिया तो फिर उसके बाद में हमने 1.25 लाख अनुष्ठान का संकल्प लिया और फिर कुछ ऐसा नशा चढ़ा कि हम उसे कंटिन्यूस करते गए और 10 वर्षों तक हमने लगातार गायत्री के 1.25 लाख के अनुष्ठान किए। 1998 में हमने दुर्ग एक स्टेडियम में 108 कुंडी यज्ञ करवाए थे पूज्य गुरुदेव के संरक्षण में। उसके पहले हम एक छोटे से प्रज्ञा मंडल से जुड़े हुए थे। वहाँ पर छोटे छोटे काम किया करते थे, लोगों के घर में जाकर के गायत्री हवन किया करते थे। 10-11 लोगों की एक टोली थी, उसमें जाते थे। कोई माइक बांधता था, कोई व्यवस्था बनाता था। हमारा काम था कर्मकांड करना, तो हम कर्मकांड करते थे। 5 साल तक उस प्रज्ञा मंडल से हम जुड़े रहे। फिर अचानक गायत्री शक्तिपीठ से जो एक महिला वहाँ की चीफ ट्रस्टी थी, उनका हमारे पास में फ़ोन आया। उस समय लैंडलाइन हुआ करते थे, मोबाइल तो हुआ नहीं करते थे। उनका फ़ोन आया कि ट्रस्ट की मीटिंग है, आपको उसमें हमने एक अतिथि के रूप में आमंत्रित किया, आप आइए। हम उसमें गए तो उन्होंने निवेदन किया कि हम आपको ट्रस्टी बनाना चाहते हैं। ट्रस्टी क्या होता है, किस प्रकार शक्तिपीठों में संचालन होता है, हमको इसके बारे में ABCD भी नहीं मालूम था। लेकिन चूंकि वो पूर्व परिचित थी, हम उनकी काफ़ी इज्जत करते थे, तो उन्होंने जब आग्रह किया तो हम ठुकरा नहीं पाए। हमने कहा ठीक है, हम ट्रस्टी बन गए।
5-6 महीने के बाद में उनका कुछ स्वास्थ्य ज़्यादा ख़राब हो गया। तो अब स्थिति आई कि चीफ ट्रस्टी किसको बनाया जाए। बाकी जो लोग थे वो एक एक करके बन चुके थे। उस समय सबसे ज़्यादा यंग हम ही थे। तो उन लोगों के विशेष आग्रह से हमने फिर प्रमुख प्रबंध ट्रस्टी का कार्यभार संभाला। हमें उस समय कुछ भी पता नहीं था कि क्या होता है ये, इसमें क्या काम करना पड़ता है, मिनट बुक क्या होती, किस प्रकार से मीटिंग बुलाई जाती, कुछ भी नहीं मालूम। लेकिन उन्होंने बोला आप चिंता मत करो, हम लोग साथ में हैं, सब हो जाएगा। तो धीरे धीरे हमने उसमें सीखा। फिर एक बार हम शांति कुंज गए, करीब 70-80 लोग थे और सभी जगह 108 कुंडी यज्ञ का संकल्प लवाया जा रहा था। चूँकि भिलाई में 1995 में अश्वमेध यज्ञ हो चुका था, जो कि बहुत बड़ा यज्ञ था, उसमें 1008 कुंड बने हुए थे, जिसमें 25 से 30 लाख से ऊपर पब्लिक आई हुई थी। तो वहाँ चूँकि वो कार्यक्रम मिलना नहीं था और दुर्ग में कभी किसी की हिम्मत इतनी नहीं हुई थी कि इतने बड़े आयोजन का कोई संकल्प ले। तो लोगों ने हमसे आग्रह किया कि आप संकल्प ले लें, आपके नेतृत्व में हम लोग आपका सहयोग करेंगे। वहाँ पर गए, डॉक्टर साहब और दीदी से हमारी चर्चा हुई। तो उनको पता था कि हमारे कुछ अनुष्ठान चल रहे हैं, तो उन्होंने बोला कि तुम्हारा जो दशांश हवन है वो भी इसमें हो जाएगा, बाकी तो यहाँ पर शांति कुंज में समय समय पर जब भी आपने सूचना दी है तो यहाँ पर कर दिया गया है, लेकिन आप 108 कुंडी यज्ञ का संकल्प ले जाएं, निश्चित रूप से आपको उसमें सफलता मिलेगी। शक्ति कलश लेकर के वहाँ से हम आ गए। मित्रों, जब यज्ञ हुआ हमारी जेब से करीब 4-5 लाख रुपया जा चुका था, लेकिन पैसा नहीं आ रहा था और उस समय सूखा पड़ा हुआ था। पत्रकार लोग आए, पत्रकार लोगों ने बोला कि भाई आप लोगों से चावल इकट्ठा कर रहे हैं, इतनी सारी भीड़ को आप बुला रहे हो और अनावश्यक रूप से आप पैसा खर्च कर रहे हो, उससे क्या होगा। तो हमने उनको आश्वासन दिया था कि हमारे पास में जितना भी चावल बचेगा उसका 3/4 जो है हम सूखाग्रस्त इलाकों में बांट देंगे और शेष बचा हुआ जो है वो हम शांति कुंज भेज देंगे, और कुछ राशि भी यदि हमारी बचेगी तो उसमें से भी हम 75% लोगों को देंगे।
मित्रों, यज्ञ का आखिरी दिन था। उस समय तक हमारे पास में उतना रुपया नहीं आया था, पैसा काफ़ी खर्च हो गया था। तो हमारे कुछ साथियों ने हमें सलाह दी कि आप अनाउंसमेंट कर दें कि भाई इस यज्ञ में काफ़ी धनराशि खर्च हो गई है, तो आप लोग इसमें तहे दिल से अपना योगदान दें। हमने कहा नहीं, पूज्य गुरुदेव माँ गायत्री ने जब संकल्प लिवाया है तो वही पूरा करेंगे, देखते हैं जो भी होगा, नहीं तो कोई बात नहीं। मित्रों, यज्ञ समाप्ति के पश्चात में जब लोगों को जो रसीद बुक बांटी हुई थी और जब वो उनका पैसा आना चालू हुआ और कुछ दान पेटियां रखी हुई थी, आप विश्वास नहीं करेंगे, हमारा जो पैसा लगा था 4-5 लाख रुपए वो तो निकल ही गया, उसके अलावा करीब 3-4 लाख रुपए की बचत हुई, जो हमने फिर सूखाग्रस्त क्षेत्रों में उस राशि को बांटा जनपद के माध्यम से, सरपंचों के माध्यम से, और उन क्षेत्रों में हमने चावल भी बांटा करीब 2 ट्रक, और 22 क्विंटल फिर हमने चावल और कुछ धनराशि हमने शांति कुंज हरिद्वार भेजी। ये सब क्या था? पूज्य गुरुदेव और गायत्री माता का चमत्कार था। शायद वो इसी कारण से हमसे कुछ साधना कराना चाहते थे और जब हमारी साधना परिपक्व हुई तब उन्होंने हमें यह जवाबदारी सौंपी। जब व्यक्ति थोड़ा सा पॉपुलर हो जाता है, उसका नाम हो जाता है, तो कई लोग फिर उससे चिढ़ने भी लगते हैं। तो एक व्यक्ति ने किसी तांत्रिक को हमारे पीछे लगा दिया कि आप इनके ऊपर कुछ तांत्रिक क्रिया करके इन्हें आप जो है ख़त्म कर दें। उस समय हमारे 1.25 लाख का अनुष्ठान चल रहा था। तो जब हम अनुष्ठान कर रहे थे तो अचानक हमारे शरीर में एक प्रकार की कपकपी हुई और हमें एक व्यक्ति का चेहरा दिखाई दिया और ऐसा लगा कि यह व्यक्ति कुछ कर रहा है हमारे साथ में। संयोग बस कहें, हम जब शक्तिपीठ गए तो वो व्यक्ति बैठा हुआ था। तो जो हमने चेहरा देखा था वही व्यक्ति वहाँ पर बैठा हुआ था। तो हमने बगैर कुछ सोचे समझे उससे तपाक से बोला कि क्यों बंधु, आप हमारे ऊपर तांत्रिक क्रिया कर रहे हैं, आप कितना कुछ भी कर लें, आप हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। हाँ, लेकिन आपके साथ में बुरा जरूर हो सकता, माँ गायत्री आपको सद्बुद्धि दे। इतना कह करके हम चले आए।
मित्रों, दूसरे दिन उस व्यक्ति का इतनी बुरी तरीके से एक्सीडेंट हुआ कि वो एक महीने तक अस्पताल में एडमिट रहा। और जब वो ठीक हुआ तो हमारे पास आकर के गिड़गिड़ाने लगा, बोले प्रभु आपके अंदर काफ़ी कुछ है। हमने कहा हमने तो कुछ नहीं किया, पूज्य गुरुदेव गायत्री माता को जो लगा होगा उचित उन्होंने किया, हम तो किसी का बुरा नहीं चाहते। ऐसी कई घटनाएं हमारे जीवन में घटी। हम ज्योतिष का कार्य करते हैं और जो हमारे वीडियो सुन रहे हैं उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनकी हमने कुंडलियों का विवेचन किया है। तो जब हम कुंडली देखते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें हम लोगों को बता देते हैं जो कोई ज्योतिषी कुंडली देख करके नहीं बता सकता। एक तो हमारा कुंडली देखने का तरीका ये होता है कि हम व्यक्ति से कुछ भी नहीं पूछते कि आप क्या पूछना चाह रहे हैं, हम उसकी कुंडली बनाते हैं और उसके बाद में हम उसको बताना चालू कर देते हैं। तो उन्हें कई चीज़ें हम बता देते हैं कि हमें जो दिखाई दे रहा है वो इस प्रकार की चीज़ें आपके घर में होना चाहिए। कई लोगों को हम बता देते हैं। एक यूएसए से एक व्यक्ति का फ़ोन आया था, उन्होंने अपनी कुंडली का विवेचन कराया था हमसे। तो हमने उनको बताया कि भाई आपका जो कार्यालय है वो ठीक जगह पर नहीं है, उसकी दिशा ठीक नहीं है, और आप जिस तरफ मुंह करके बैठ रहे हैं वो भी ठीक नहीं है। तो जो जो दिशाएं हमने बताई सेम वैसी उसका ऑफिस था। तो बड़ा आश्चर्यचकित हुआ, बोले आचार्य जी आपने कैसे बता दिया? मैंने कहा, बता दिए। ठीक। अभी 2-3 दिन पहले एक सज्जन का फ़ोन आया। ऐसे हम फ़ोन किसी के रिसीव करते नहीं हैं, 24 घंटा हम अपने मोबाइल को साइलेंट में रखते हैं। व्हाट्सएप पे जिनका मैसेज आता है हम उनके लिए उस पर सूचना देते कि आप हमसे बात कर लें। तो उसी समय हमने एक सज्जन को समय दिया हुआ था कि आप हमसे बात कर लें। उसी समय एक दूसरे का फ़ोन आ गया, हमने समझा शायद ये उन्हीं का फ़ोन होगा। तो वो बोले कि आचार्य जी मैं बहुत परेशान हूँ और मेरे पास में पैसा नहीं है। तो हमने बोला कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ से आप रिटायर्ड हो गए हैं? बोले हाँ। मैंने कहा आपकी 63 साल की उम्र है? बोले हाँ। आपका एक पैर जो है वो पूरा ख़राब हो चुका है, आप उसको बिल्कुल सीधा करे रहते हैं, आपको बैसाखी के सहारे चलना पड़ता है। बोले हाँ। आपके 2 लड़के हैं? बोले जी। आपका बड़ा लड़का आपको मारता पीटता है? बोले जी।
वो बड़े आश्चर्यचकित हुए। उन्होंने बोला कि गुरुदेव आपने सब कैसे बता दिया? मैंने कहा बस यही है। तो मित्रों, ऐसे हमने कई लोगों की कुंडलियों का विवेचन किया है और उन लोगों से भी हम अनुरोध करते हैं कि जिनकी हमने कुंडलियाँ देखी और इस प्रकार से कई चीज़ें हमने उनको बताई, वो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें कि जब हमारी उनसे चर्चा हुई तब हमने उनको किस प्रकार से क्या क्या चीज़ें बताई और उनको कैसा लगा। या जिन्होंने भी हमसे कुंडली दिखाते हैं और कुंडली दिखाने के बाद में वो क्या अनुभव करते हैं, तो वो ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में लिखें। बीच में हमने 19 अप्रैल से लेकर के 1 मई तक फ्री सेशन रखा था, उसमें हमने लगभग 500 कुंडलियाँ देखी थी और कई लोगों को हमने कुछ इस प्रकार की बातें बताई थी जो कुंडली के माध्यम से नहीं बताई जा सकती। नित्य हमारे पास में बहुत सारे फ़ोन कॉल्स आते हैं, हम उनकी कुंडली देखते हैं और उनको जो चीज़ बताते हैं उन्हें आश्चर्य होता है कि ये चीज़ आपने कैसे बता दी। तो मित्रों, ये बताने का हमारा सिर्फ तात्पर्य था कि ये सब माँ गायत्री की कृपा है, माँ गायत्री के कारण ही ये सब होता है। बहुत इस मंत्र में शक्ति है। इस मंत्र का जो भी व्यक्ति जाप करता है उसे अनेक प्रकार की, कई प्रकार की सिद्धियाँ प्राप्त होती हैं। हाँ, लेकिन यह है कि हमने जब भी जाप किया है, हमने कभी किसी प्रकार का कोई हमारे मन में इस प्रकार का नहीं रहा कि हमें ये चीज़ चाहिए या हमें वो चीज़ चाहिए। लेकिन हमारे अपने जीवन में न मान सम्मान की कमी रही, न हमारे पास में पैसे की कमी रही और न ही हमारे कोई काम रुकते हैं। अब ये हर व्यक्ति का अपना एक आकलन होता है। कई व्यक्तियों के पास में कितनी धनराशि आ जाए वो अनिल अंबानी बन जाए, लेकिन फिर भी वो संतुष्ट नहीं होते हैं। लेकिन धनराशि का मतलब ये है कि हमारे पास जो कुछ है हम उसमें संतुष्ट रहते हैं। माँ गायत्री ने हमको आज में जीना सिखा दिया है। हम सिर्फ आज में जीते हैं कि आज हमारा अच्छा है, कल किसने देखा है। एक हमने वीडियो डाला है कि 5 बार गायत्री मंत्र का रात्रि में आप जाप करके सो और 5 बार आप गायत्री मंत्र का प्रातःकाल जाप करें, धरती माता के चरण स्पर्श करके फिर अपने दिनचर्या में लगे। यह हम आज से नहीं, यह हम करीब 15 साल के थे उस समय से हम इस क्रिया को करते हैं अपने जीवन में। और जब हम रात्रि में सोते हैं और किसी समस्या से हम यदि मान लो घिर जाते हैं तो उस समय रात को सोते समय पूज्य गुरुदेव गायत्री माता के स्मरण करते हैं और उनसे बोल देते हैं।
कि गुरुदेव माता जी हम इस समस्या से परेशान हैं, इससे कैसे निकला जाए, आप बताएं। आप विश्वास नहीं करेंगे मित्रों, जब हम पूजा करते हैं तो उस चीज़ का हमें आभास हो जाता है और वो चीज़ हमें किस प्रकार से करनी चाहिए, उस समस्या से हमें किस प्रकार से निकलना चाहिए, वो चीज़ हो जाती है। गायत्री माता ने हमें ये चीज़ दी है कि आज हमारी उम्र 68 साल की हो गई, लेकिन हमारा एक भी दुश्मन नहीं है, ना हमारे ऊपर किसी प्रकार का कोई कर्जा है। हम हमेशा प्रसन्न रहते हैं, जो है उसमें हम प्रसन्न रहते हैं। हम कभी किसी भी विषम परिस्थिति में विचलित नहीं होते हैं। ये माँ गायत्री का प्रताप है। अभी 20-25 दिन पहले की बात है, आपने हमारे वीडियो में देखा होगा, एक हमारा दांत टूट गया। 40 दिन से करीब 40 साल से वो हिल रहा था, लेकिन अभी कुछ दिन पहले हमने भुट्टा खा रहे थे तो वो कुछ ज़्यादा उसमें चोट लग गई, तो वो ज़्यादा हिलने लगा। लॉकडाउन का समय था, अचानक एक डॉक्टर ने, मित्र था, उसने जब अपनी डिस्पेंसरी खोली, हम उसके पास में गए तो उसने दुनिया भर के टेस्ट लिख दिए कि पहले आप ये टेस्ट कराओ, उसके पश्चात आपके 2 दांत और निकालना पड़ेंगे। इसके अलावा हम आ गए, टेस्ट हमने कराया नहीं। रात को हम सो रहे थे, माता जी को सो करके सोए थे कि भाई पता नहीं क्या है, अब कैसा होगा। अचानक 3:30 बजे रात्रि में एक छोटी सी बच्ची आई स्वप्न में और उसने बोली कि आपका दांत दर्द कर रहा है। हमने कहा हाँ। बोले लाओ हम निकाल देते हैं। और हमने कहा बेटा आप कैसे निकालोगे? नहीं बस निकाल देते। इतनी बात हुई और उस बच्ची ने दांत खींचा, हमारी आंख खुल गई, हमने देखा हमारा दांत टूट गया है। तो माँ गायत्री इस प्रकार से आपकी समस्याओं का निदान करती है। ऐसे कई जीवन में हमारी घटनाएं हैं। तो मित्रों, आप लोग गायत्री से संबंधित या मंत्रों से संबंधित कोई जानकारी चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पे अपनी समस्या लिखें कि हम इस मंत्र का जाप कैसे करें, हम आपके लिए समय देंगे, उस समय आप हमसे बात कर सकते हैं। कई लोगों को बुरा लगता होगा, बहुत कम हम रेयर केस में दिन भर में 1 या 2 कॉल, वो भी कुछ लोगों की गलती से इसलिए उठ जाते हैं कि हमने दूसरे को समय दिया रहता, हम समझते शायद उसका कॉल होगा, अन्यथा हम अपने फ़ोन को 24 घंटे साइलेंट रखते हैं, क्योंकि इतने ज़्यादा 4 बजे से रात्रि से फ़ोन चालू हो जाते, रात के 12 बजे तक लोग पीछे नहीं छोड़ते। आपको कुंडली दिखाना है तो उसका चार्ज लगता है, क्योंकि ये हमारा पेशा है। उसमें भी कई तरह की बातें लोग करते हैं कि ठीक है हम आपको पैसा दे देंगे, लेकिन क्या हमारा ये काम 100% हो जाएगा? तो गारंटी तो डॉक्टर भी नहीं लेता है।
ज्योतिष सिर्फ व्यक्ति के भाग्य को बताता है, भाग्य बदलता नहीं। भाग्य कोई भी ज्योतिषी आपका नहीं बदल सकता। हाँ, आपके जीवन में क्या घटने वाला है और किन चीज़ों का आप उनको कम कर सकते हैं कुछ उपायों के माध्यम से, तो वो फिर उपाय ज्योतिषी के द्वारा बताए जाते हैं। उन उपायों के माध्यम से आपकी कुछ समस्याओं का हल हो सकता है। तो मित्रों, आज हमने आपको अपने जीवन के कुछ पन्नों के बारे में बताया कि हमने अपने जीवन में माँ गायत्री से कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें प्राप्त की। बीच में हमने 15 मई 2019 में जब लोकसभा का चुनाव का रिजल्ट आने वाला था, कई लोगों के हमारे पास फ़ोन कॉल आए कि भाई आप भी कुछ भविष्यवाणी करें। हमने कहा यार इस प्रकार की हम भविष्यवाणी करते नहीं हैं, क्योंकि हम तो वही बोलते हैं जो हमें पूजा करते समय दिखता है। हम इस प्रकार से विवेचन नहीं करते कि ये मोदी जी की कुंडली है, फलाने की कुंडली है, ढिकाने की कुंडली है, ग्रह यहाँ बैठा है, यह ग्रह वहाँ बैठा है, क्योंकि वो सारी चीज़ें जो कुंडलियाँ गूगल में प्राप्त होती है वो सही समय उनमें नहीं रहता, और एक व्यक्ति के माध्यम से आप पूरी पार्टी का भविष्य नहीं बता सकते। लेकिन जब लोगों ने आग्रह किया और जब हम रात को सो गुरुजी माता जी से हमने प्रार्थना करके सोए और जब हम पूजा करने लगे तो जो फिगर्स हमें दिखे वो फिगर्स हमने वीडियो के माध्यम से डाले। 100% पूर्ण हमारी भविष्यवाणी सत्य निकली। जितनी हमने सीटें बताई थी उतनी ही सीटें आई। जिन लोगों का हारने का बताया तितने लोग हारने आए, और जिन जिन राज्यों में <clears throat> हमने जितनी सीटें कांग्रेस को कितनी मिलेगी, अन्य को कितनी मिलेंगी, बीजेपी को कितने मिलेंगी, वो पूर्णतः सत्य हुई। तो मित्रों, ये है गायत्री का चमत्कार। लेकिन उसके लिए धैर्य रखना पड़ता है। बच्चे जैसा नहीं कि बच्चे ने आम का एक बीज बोया और सुबह सुबह डेली उठ जाता और देखता है कि ये हुआ कि नहीं हुआ। इस प्रकार से करने से नहीं होता है। किसी भी चीज़ को समय लगता है। जब आप वृक्ष लगाते हैं, कोई बीज लगाते हैं तो उसको ही वृक्ष बनने में समय लगता है। तो जब आप किसी भी मंत्र की साधना करते हैं तो उसको फलित होने में बहुत समय लगता है। कुछ आपके प्रारब्ध भी होते हैं, यदि आपके प्रारब्ध खराब हैं तो फिर वो उतने जल्दी फलित नहीं होता, और यदि आपके प्रारब्ध अच्छे हैं तो फिर किसी किसी को मंत्र बड़े जल्दी सिद्ध हो जाता है। तो आशा मित्रों, आप लोग गायत्री मंत्र का जाप करें। किसी प्रकार की कोई भी उसमें आपको समस्या महसूस होती है, आप हमारे WhatsApp पर भेजें, हम आपको समय देंगे और आपकी पूर्ण शंका का हम आपका समाधान करेंगे। लेकिन बार बार हम सभी से निवेदन यही करते हैं कि आप फ़ोन कॉल्स नहीं किया करें, क्योंकि हमारी लाइफ थोड़ी सी ज़्यादा बिजी है, हम व्यापार भी करते हैं तो उसमें थोड़ी सी हमें दिक्कत जाती है, और जब हम किसी के फ़ोन नहीं उठा पाते तो हमें भी काफ़ी दुख होता है कि लोगों ने हमें फ़ोन किया और हम उनसे बात नहीं कर पाए।
तो आशा मित्रों आप हमारी परेशानी को समझेंगे और जो हमने पाया है हम चाहते आप भी उस चीज़ को पाएँ। इन्हीं कामनाओं के साथ में कि आपका दिन मंगलमय हो, आप लोग खुश रहें, मस्त रहें, माँ गायत्री की असीम कृपा इसी प्रकार आप लोगों के ऊपर बनी रहे। हमें आज्ञा दें। नमस्कार। ओम।